हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे direct indirect speech. तो सेवन्थ क्लास में तुमने पढ़ा था direct indirect speech के जो कुछ नियम थे उनके बारे में। आज हम कुछ सेंटेंस पर प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि तुम्हारे सामने ये जो दिया गया है ये है डायरेक्ट स्पीच। तो डायरेक्ट स्पीच के दो पार्ट्स होते हैं। पहला पार्ट इन्वर्टेड कॉमा से बाहर का होता है जिसे कहते हैं हम रिपोर्टिंग वर्ब। क्या कहते हैं? रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। और दूसरा जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर देख रहे हो इसे कहते हैं reported speech. Reported speech. तो सबसे पहले हम रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करते हैं। जो कि सब्जेक्ट हमारे सामने दिया गया है उसी सब्जेक्ट को हम ऐसे के ऐसा उतार लेंगे। ही दिया हुआ है तो ही हमने लिख दिया। उसके बाद तुम्हें बताया था कि सैड टू को किसमें बदलना है? टोल्ड में। किसमें बदलना है? टोल्ड में। सैड टू का हो गया टोल्ड, और ये जो ऑब्जेक्ट दिया हुआ है इसको हम ऐसे के ऐसे उतार देंगे। इसके बाद बारी आती है इन्वर्टेड कॉमास की। तो इन्वर्टेड कॉमास की जगह हमने क्या बताया था कि इन्वर्टेड कॉमास की जगह हमें यहाँ इस सेंटेंस में that use करना है। क्या यूज़ करना है? दैट। अब सबसे पहला काम जो reported speech है इसको हमें बदलना है। Reported speech में चेंज करने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे सब्जेक्ट को, और हमारा सब्जेक्ट क्या है? यू। यहाँ तुम्हें एक और फॉर्मूला मैंने बताया था, SON वाला फॉर्मूला। कौन सा था? SON। यहाँ हम लिख देते हैं फर्स्ट, SON में लिख देते हैं, यहाँ ऊपर हम लिख देते हैं फर्स्ट, एक मिनट, यहाँ हम लिख देते हैं SON और ऊपर लिख देते हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। ओके, हाँ, तो इसका क्या मतलब मैंने बताया था, S का मतलब होता है सब्जेक्ट, O का मतलब ऑब्जेक्ट और N का मतलब नो चेंज, यानी कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होगा? सब्जेक्ट के अनुसार। सेकंड पर्सन किसके अनुसार चेंज होगा? ऑब्जेक्ट के अनुसार। और थर्ड पर्सन किसके अनुसार चेंज होगा? यानी कि नो चेंज, थर्ड पर्सन में नो चेंज। अब हमें देखना है यहाँ आके कि जो हमारा सब्जेक्ट है वो कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है या थर्ड पर्सन है। यदि फर्स्ट पर्सन है तो हमें सब्जेक्ट के अनुसार चेंज करना है, और सब्जेक्ट कौन सा होता है? ये जो रिपोर्टिंग वर्ब में शुरू में देख रहे हो।
उसके बाद अगर सेकंड पर्सन है तो हमें इस ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज करना होगा, और थर्ड पर्सन है तो हमें कोई चेंज नहीं करना, उसे ऐसे कैसे रखना है। अब यू कौन सा पर्सन होता है? जैसा कि तुम्हें पता है यू कौन सा पर्सन होता है, सेकंड पर्सन। और सेकंड पर्सन को किसके अनुसार चेंज करेंगे? ऑब्जेक्ट के अनुसार। और ऑब्जेक्ट हमारा क्या है? मी। तो मी ऑब्जेक्ट हो गया, उसे हमें सब्जेक्ट की जगह लिखना है। तो मी से क्या सब्जेक्ट बनेगा? मी से सब्जेक्ट बनेगा आई। हमने लिख दिया आई। उसके बाद बारी आती है टेंस चेंज करने की। तो टेंस के बारे में तुम्हें बताया था कि यदि प्रेजेंट टेंस है तो उसे हम पास्ट टेंस में चेंज कर देंगे। किस में चेंज कर देंगे? पास्ट टेंस में। प्रेजेंट सिंपल है तो पास्ट सिंपल में चेंज कर देंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूस है तो पास्ट कंटिन्यूस में चेंज कर देंगे। प्रेजेंट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट में चेंज कर देंगे। इसी तरह प्रेजेंट टेंस को हम चेंज कर देंगे पूरी तरह से पास्ट टेंस में। अब यहाँ देखिए कौन सा टेंस है हम पहचानेंगे, आर है। इसमें आर हेल्पिंग वर्ब किस में आती है? प्रेजेंट कंटिन्यूस में। तो प्रेजेंट कंटिन्यूस की जगह हमें करना है पास्ट कंटिन्यूस, और पास्ट कंटिन्यूस में क्या आती है? वॉज वर हेल्पिंग वर्ब आती है। कौन सी हेल्पिंग वर्ब आती है? Was were. तो हमें is M R को वॉज वर में चेंज करना है। अब आई के साथ क्या लगेगा? वॉज लगेगा कि वर लगेगा? सिंपल सा है, आई के साथ लगता है वॉज। आई के साथ हम क्या लगा देंगे? वॉज लगा देंगे, I was. उसके बाद माई। अब माई देखिए किससे बना है? आई से। माई किससे बना है? आई से। और आई कौन सा पर्सन होता है? First person. और फर्स्ट पर्सन को किसके अनुसार बदलते हैं हम? सब्जेक्ट के अनुसार। तो सब्जेक्ट है ही, सब्जेक्ट क्या है? ही। यानी कि ही से क्या बनेगा? ही से बनेगा, जो पजेसिव प्रोनाउन है वो बनेगा ही से हिज. ही से क्या बन जाएगा? हिज. यानी कि आई से बना था माई और हमें बनाना ही से, तो ही से बन गया is, his. और हिज के बाद बेस्ट फ्रेंड, तो हम लिख देते हैं बेस्ट फ्रेंड और फुल स्टॉप। इसके बाद इन्वर्टेड कॉमास तो हट गए, आया समझ में? उसके बाद हम सेकंड सेंटेंस करते हैं। इसमें लिखा है I said to her I have done my work. तो आई का लिख दिया हमने I, said to को किस में बदल देंगे? टोल्ड में। इसके बाद हर, ओके, और इन्वर्टेड कॉमास की जगह दैट। यहाँ तक सिंपल है। अब सबसे पहले हम सब्जेक्ट को देखेंगे, कौन सा पर्सन है? First person. First person होता है सब्जेक्ट के अनुसार चेंज। तो सब्जेक्ट भी आई है और ये भी आई है, तो हम आई का आई लिख देंगे। हैव यानी कि present perfect tense, present perfect have का क्या हो जाएगा पास्ट परफेक्ट में? हैड। तो I had.
थर्ड फॉर्म है तो थर्ड फॉर्म डन। और माई, माई बना है आई से, और आई चेंज होता है फर्स्ट पर्सन के अनुसार, फर्स्ट पर्सन भी आई है तो माई का रहेगा माई और वर्क। आया समझ? उसके बाद चलते हैं next. Raj said to you he is my teacher. तो राज सेड टू को बदल देंगे हम टोल्ड में, यू का लिख देंगे यू, यहाँ तक ठीक है। और that, inverted commas की जगह क्या लिख देंगे, दैट। इसके बाद ही, ही कौन सा पर्सन है, थर्ड पर्सन। और यहाँ पीछे क्या बताया था कि थर्ड पर्सन हो तो नो चेंज, यानी कि हमें यहाँ कोई चेंज करना ही नहीं है, तो ही का हमने लिख दिया ही। यहाँ पर ही कैपिटल लेटर में लिखा हुआ एच, लेकिन जब इन्वर्टेड कॉमास हम हटाएंगे तो ये लिटिल हो जाएगा। Is, is M R को किसमें बदलते हैं हम, वॉज वर में, ठीक है। तो ही के साथ क्या लगेगा, वॉज। अब माई किससे बना है, आई से, और आई कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है, सब्जेक्ट के अनुसार। अब सब्जेक्ट है हमारा राज, तो राज से हम पजेसिव प्रोनाउन बनाएंगे तो राज के लिए होता है ही यूज, ठीक है, और ही से बनता है his, his teacher. Okay, इसके बाद चलते हैं हम आगे। Seema said to Geeta I am her mother. तो सीमा सेड टू का हो गया टोल्ड गीता that, यहाँ तक ठीक है। इसके बाद आई कौन सा पर्सन हो गया, फर्स्ट पर्सन, और फर्स्ट पर्सन होगा सब्जेक्ट के अनुसार चेंज, यानी कि सीमा, सीमा से बन गया she, she. Is M R को बदलते हैं हम वॉज वर में, ठीक है। तो is M R was were में बदलेंगे तो सी के साथ क्या लगेगा, वॉज, यानी कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस था, हम पास्ट कंटिन्यूअस में बदल रहे हैं। हर, हर ही, हर बना है शी से, ठीक है, और सी कौन सा पर्सन है, थर्ड पर्सन, यानी कि नो चेंज, तो फिर हर का आ जाएगा हर और मदर। ओके, इसके बाद चलते हैं next. They said to me we have completed our homework. तो they said to का हो गया टोल्ड मी, इन्वर्टेड कॉमास की जगह आ गया that. We, we कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन, और फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है, सब्जेक्ट के अनुसार, ठीक है। सब्जेक्ट है दे, तो यहाँ भी क्या आ जाएगा, दे।
Have, have यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, और प्रेजेंट परफेक्ट किस में बदलता है? पास्ट परफेक्ट में। पास्ट परफेक्ट में क्या आती है? हेल्पिंग वर्ब हैड, तो हैव का क्या हो गया? Had. They had completed, they have completed our. अब अवर किससे बना है? अवर किससे बना है? अवर बना है वी से, ठीक है। और वी कौन सा पर्सन है? We person है फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है? वही सब्जेक्ट के अनुसार। तो दे की जगह यहाँ अवर के स्थान पर दे से क्या बनेगा? देयर, ठीक है, their homework. आया समझ? तो जो Direct Indirect की सारणी मैंने जो लिखवाई थी टेंस चेंज करने की, ठीक है, वो एक बार वापस से रिवाइज कर लेना और इन सेंटेंस को कॉपी में नोट करना और एक बार खुद से करने का प्रयास करना। जहाँ समझ नहीं आए तो मुझे बताना। Thank you.